मॉडर्न इंग्लिश पार्ट टू है। इस वीडियो में आप लोग जानेंगे something is not one's cup of tea. One's cup of tea का मतलब होता है किसी चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट ना होना या बस की बात ना होना। सेकंड आप जानेंगे set in stone. Set in stone का मतलब होता है किसी चीज़ को बदलना बहुत मुश्किल है, कोई चीज़ बदलना बहुत मुश्किल है, पत्थर की लकीर है, जैसा कि हम लोग बोलते हैं पत्थर की लकीर है इसे बदलना, ठीक है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए एग्जाम्पल है, ज़्यादा देर तक बाइक पर बैठना मेरे बस की बात नहीं है। Sitting on the bike for a long time, मतलब ज़्यादा देर तक बाइक पर बैठना is not my cup of tea, मेरे बस की बात नहीं है, is not my cup of tea. इसी प्रकार से देखिए, मोबाइल पर घंटों बात करना मेरे बस की बात नहीं है। Talking on the mobile for hours, talking on the mobile for hours मतलब मोबाइल पर घंटों बात करना is not my cup of tea, मेरे बस की बात नहीं है। तो आप लोग देख रहे हैं daily english for all. आइए वीडियो को और आगे बढ़ाते हैं। देखिए, learning math is not his cup of tea. Learning math मतलब मैथ सीखना is not his cup of tea, उसके बस की बात नहीं है या उसे इंटरेस्ट नहीं है मैथ में, ठीक है। इसी प्रकार से क्रिकेट इज नॉट, ये इज नॉट है, ठीक है, isn't her cup of tea, मतलब क्रिकेट उसके बस की नहीं है या फिर वो क्रिकेट को नापसंद है, मतलब उसे क्रिकेट पसंद नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पर होता playing cricket is not her cup of tea, तो मतलब क्रिकेट खेलना उसे नापसंद है या उसके बस की बात नहीं है। देखिए, वो जानता है कि वह सबका पसंदीदा नहीं है। He knows he is not everyone's cup of tea. तो यहाँ पर देखिए कुछ अलग तरीके से बना है। ही नोज, वो जानता है कि के लिए यहाँ, यहाँ पर आप डेट लगा दे या ना भी लगाए तो भी चलता है, ठीक है। He is not, he is not वो नहीं है, everyone's cup of tea हर किसी की पसंद या पसंदीदा नहीं है हर किसी का कप ऑफ टी, ठीक है। नेक्स्ट, ये पत्थर की लकीर नहीं है, इसे बदला जा सकता है। पत्थर की लकीर, लकीर के लिए सेट इन स्टोन का यूज करते हैं। देखिए किस प्रकार से, it is not set in stone मतलब ये पत्थर की लकीर नहीं है, मतलब कि ये बहुत मुश्किल नहीं है, मतलब कि इसे किया जा सकता है। इस सेंस में हम सेट इन स्टोन का यूज करते हैं, ठीक है। It can be changed, it can be change मतलब इसे बदला जा सकता है। It's not set in stone, ये पत्थर की लकीर नहीं है या ये बहुत मुश्किल नहीं है, इट कैन बी चेंज, इसे बदला जा सकता है। जीवन के बुरे हालात पत्थर की लकीर नहीं है, मेहनत और धैर्य से इसे बदला जा सकता है। बैड कंडीशन ऑफ लाइफ मतलब जीवन के बुरे हालात is not set in stone, पत्थर की लकीर नहीं है, मतलब कि बहुत मुश्किल नहीं है। इट कैन बी चेंज्ड, इसे बदला जा सकता है। With hard work and patience, कड़ी मेहनत और पेशेंस, धैर्य से, ठीक है।
तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और आप लोगों ने अच्छे से सीखा हुआ set in stone and one's cup of tea को। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं जो कि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching, take care, bye.